हेलो दोस्तों, welcome to decode Indian. देखिए, वैसे तो हम लोग जितना भी RBI का सर्कुलर आता है, प्रेस रिलीज आता है, उन सबको सेपरेटली कवर करते हैं, लेकिन आज का ये लेक्चर बहुत ही ज़्यादा स्पेशल होने वाला है क्योंकि इस लेक्चर में हम September मंथ में RBI का जितना भी सर्कुलर्स इशू हुआ है उन सभी को बहुत ही डिटेल वे में कवर करने वाले हैं। तो अगर आप इस लेक्चर को शुरू से लेकर के अंत तक देख लेते हैं तो ट्रस्ट मी, एग्जाम में आपसे कितना भी डिटेल में इन सर्कुलर्स के ऊपर क्वेश्चन पूछा जाता है, कहीं से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आप उसको आसानी से कर लेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। और देखिए, अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए होगा तो वो भी आपको मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, आप वहाँ से जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं। और इस लेक्चर के बाद एक और लेक्चर आएगा जहां पे हम इन सर्कुलर्स के ऊपर एमसीक्यूज को देखेंगे। तो अगर आपको एमसीक्यूज वाला भी लेक्चर चाहिए तो आप कमेंट में हमें यस लिख करके बता सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कौन-कौन सा सर्कुलर RBI के द्वारा इशू किया गया है September के मंथ में। देखिए, सबसे पहला सर्कुलर जो हमारे पास है उसका हेडिंग है operation of pre sanction credit lines at banks through unified payment interface. देखिए, इस सर्कुलर के माध्यम से RBI ने क्या कहा है कि बैंक के तरफ से आपको जो pre sanction credit line issue किया जाता है तो उसको आप UPI से लिंक कर सकते हैं और आप ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। तो इस सर्कुलर को समझने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि क्रेडिट लाइंस क्या होता है। देखिए, जैसे आपको बैंक के तरफ से क्रेडिट कार्ड दिया जाता है, उसी प्रकार से बैंक के तरफ से इंडिविजुअल्स को, बिजनेसेस को क्रेडिट लाइन भी प्रोवाइड किया जाता है। क्रेडिट लाइन में क्या होता है, एक लिमिट रहता है और उस लिमिट तक आप बैंक से कभी भी बोरोइंग कर सकते हैं, आप बैंक से कभी भी लोन ले सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए कोई व्यक्ति है, उसको बैंक ने क्रेडिट लाइन प्रोवाइड किया है और उसका लिमिट है एक लाख रुपए, तो वो व्यक्ति को कभी भी अगर पैसों का ज़रूरत पड़ता है तो वो बैंक से एक लाख रुपए तक का बोरोइंग कर सकता है। ज़रूरी नहीं है कि उसको पूरा एक लाख रुपए बोरोइंग करना है, पचास हज़ार, साठ हज़ार, दस हज़ार, वो एक लाख रुपए तक कितना भी बैंक से बोरोइंग कर सकता है। ये होता है क्रेडिट लाइन। अब हम देखते हैं कि सर्कुलर में क्या कहा गया है। तो देखिए, सर्कुलर में कहा गया है कि UPI के स्कोप को बढ़ाया जा रहा है। अभी क्या होता है कि आपका जो UPI रहता है उससे आप अपना savings account को लिंक करके ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, overdraft account को लिंक करके ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, prepaid वॉलेट को आप लिंक कर सकते हैं। और अब तो अगर आपके पास रुपे का क्रेडिट कार्ड है तो उसको भी आप UPI से लिंक करके पेमेंट कर सकते हैं। अब इन सब के अलावा अगर आपके पास क्रेडिट लाइन है, बैंक के तरफ से आपको क्रेडिट लाइन दिया गया है, तो उसको भी आप एज अ funding account इस्तेमाल कर सकते हैं और UPI से ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। चलिए इसको देखते हैं कि ये काम कैसे करेगा, तब आपको अच्छे से ये समझ में आ जाएगा।
देखिए, अगर मान लीजिए कि कोई व्यक्ति है जिसको कि बैंक के तरफ से एक स्केड्यूल कमर्शियल बैंक है, उसके तरफ से pre sanction credit line issue किया गया है और कहीं पे उसको ट्रांजैक्शन करना है, अब उसका UPI से savings account लिंक है और उसके अकाउंट में उतना पैसा नहीं है कि वो उस जगह पे ट्रांजैक्शन कर सकता है, तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे उससे पहले प्रायर कंसेंट लिया जाएगा और प्रायर कंसेंट लेने के बाद वो जो इंडिविजुअल कस्टमर है वो अपने UPI से बैंक के तरफ से उसको जो क्रेडिट लाइन दिया गया है उसको लिंक कर सकता है और वहाँ पे वो ट्रांजैक्शन कर सकता है। तो कुछ इस तरीके से ये पूरा काम करेगा और यही सर्कुलर में कहा गया है। आगे क्या सर्कुलर में कहा गया है, तो देखिए यहाँ पे कहा गया है कि बैंक का जो बोर्ड अप्रूव्ड पॉलिसी होगा तो उसके हिसाब से बैंक जो क्रेडिट लाइन का इस्तेमाल किया जाएगा UPI के जरिए, तो उसके लिए टर्म्स एंड कंडीशन तय कर सकता है। जैसे कि बैंक यहाँ पे क्रेडिट लिमिट तय कर सकता है कि कोई व्यक्ति UPI का इस्तेमाल करके जो उसको बैंक के तरफ से क्रेडिट लाइन दिया गया है तो कितना तक का वो ट्रांजैक्शन कर सकता है क्रेडिट लाइन का इस्तेमाल करके, तो ये लिमिट बैंक तय कर सकता है। उसके बाद बैंक पीरियड ऑफ क्रेडिट तय कर सकता है कि जो पूरा क्रेडिट लाइन प्रोवाइड किया गया है किसी व्यक्ति को तो उसको कितने पीरियड के अंदर वो क्रेडिट लाइन का इस्तेमाल करना है, एक साल, दो साल, पाँच महीना, छः महीना, तो ये पीरियड बैंक तय कर सकता है। इसके बाद देखिए क्रेडिट लाइन क्या हुआ, ये भी एक तरीके का लोन हुआ, तो इसके ऊपर तो इंटरेस्ट चार्ज होगा, तो जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो भी बैंक यहाँ पे तय कर सकता है। ये सारा बात इस सर्कुलर में कहा गया है। अब देखिए ये जो डायरेक्टिव है वो कौन-कौन से बैंक्स के ऊपर एप्लीकेबल होगा, तो जितना भी स्केड्यूल कमर्शियल बैंक्स है उन सभी के ऊपर ये डायरेक्टिव एप्लीकेबल होगा। Payment banks, small finance banks और रीजनल रूरल बैंक्स के ऊपर ये डायरेक्टिव एप्लीकेबल नहीं होगा। इसके अलावा इस डायरेक्टिव को कौन से एक्ट के तहत इशू किया गया है, तो payment and settlement system act 2007 के तहत इस डायरेक्टिव को इशू किया गया है। और ये हो गया हमारा पहला सर्कुलर। आई होप आपको सभी पॉइंट अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर आपको कोई भी पॉइंट इस सर्कुलर से जुड़ा हुआ या फिर आगे जितना भी हम सर्कुलर डिस्कस करने वाले हैं, तो अगर किसी भी सर्कुलर से जुड़ा हुआ कोई भी पॉइंट आपको समझ में नहीं आता है तो एक बार दोबारा आप उसको सुन लीजिए। फिर भी अगर आपको समझ में नहीं आता है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं अपना डाउट, हम उसको सॉल्व करने का कोशिश करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और अपने दूसरे सर्कुलर को देखते हैं। देखिए यहाँ पे हमारे पास जो सर्कुलर है, इस सर्कुलर के माध्यम से RBI ने डिसाइड किया कि जो incremental crr है उसको डिसकंटिन्यू किया जाएगा phased manner में, चरणबद्ध तरीके से incremental crr को डिसकंटिन्यू किया जाएगा। तो इस सर्कुलर को समझने से पहले कुछ जो बेसिक टर्म है जैसे कि कैश रिजर्व रेशियो, इसके बाद ये incremental crr क्या है, इसको हम समझ लेते हैं।
सबसे पहले तो अगर हम देखें कैश रिजर्व रेशियो के बारे में, तो देखिए बैंक का जो टोटल डिपॉजिट होता है उसका एक परसेंटेज बैंक को RBI के पास कैश के फॉर्म में मेंटेन करके रखना होता है और यही क्या होता है, कैश रिजर्व रेशियो होता है। अब बैंक इस पैसे का इस्तेमाल नहीं कर सकता है। बैंक के द्वारा RBI के पास कैश के फॉर्म में जो भी पैसा मेंटेन करके रखा जाता है उसका इस्तेमाल बैंक नहीं कर सकता है, ना ही तो लेंडिंग पर्पज से, ना ही तो इन्वेस्टमेंट पर्पज से। अभी अगर हम बात करें तो जो CRR है, कैश रिजर्व रेशियो है, वो कितना है, 4.5% है। यानी कि बैंक के टोटल डिपॉजिट का 4.5% बैंक को RBI के पास कैश के फॉर्म में मेंटेन करके रखना होता है। फॉर एग्जाम्पल अगर किसी बैंक में टोटल डिपॉजिट एक लाख रुपए है तो उसका 4.5% कितना हो गया, 4500। तो वो बैंक को RBI के पास कैश के फॉर्म में मेंटेन करके रखना होगा। तो ये हो गया यहाँ पे CRR। और देखिए CRR बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बैंकिंग सिस्टम के हेल्थ को मेंटेन करने के लिए। ये बैंकिंग सिस्टम के अंदर लिक्विडिटी को इंश्योर करता है, स्टेबिलिटी को इंश्योर करता है, जो मनी सप्लाई है उसके उसको वो कंट्रोल करने में मदद करता है और बैंक ओवर लेंडिंग ना करे इस चीज़ को भी रोकता है। तो ये तो हो गया यहाँ पे कैश रिजर्व रेशियो या CRR। अब देखिए आपको पता होगा कि Reserve Bank of India के द्वारा मई के महीने में एक डिसीजन लिया गया था। RBI ने ये डिसाइड किया था कि सर्कुलेशन में जितना भी 2000 रुपये का नोट है उसको सर्कुलेशन से निकाला जाएगा। और इसके लिए RBI ने कहा था कि लोगों के पास जो भी 2000 रुपये का नोट है उसको या तो वो बैंक में जाकर के डिपॉजिट कर ले या तो उसको एक्सचेंज कर ले। इसके बाद क्या हुआ कि लोग बैंक के तरफ गए, लोगों के पास जितना भी 2000 रुपये का नोट था लोग ने बैंक में जाकर के जमा कर दिया, एक्सचेंज कर लिया, जिसके वजह से बैंकिंग सिस्टम के अंदर लिक्विडिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया। तो ये जो एक्सेस लिक्विडिटी था इसको एब्जॉर्ब करने के लिए RBI के द्वारा एक फैसला लिया गया। RBI ने बैंकों को क्या कहा? RBI ने बैंकों को कहा कि बैंक के द्वारा अभी जो 4.5% का कैश रिजर्व रेशियो मेंटेन किया जाता है उसके अलावा बैंक को 10% का incremental cash reserve ratio maintain करना होगा। अब यहाँ पे ये 10% किसके ऊपर काउंट होगा? तो 19 मई और 28 जुलाई के बीच में बैंक का जो टोटल डिपॉजिट है उसमें जो भी इंक्रीज हुआ होगा तो उस इंक्रीज अमाउंट का 10% बैंक को RBI के पास इंक्रीमेंटल कैश रिजर्व रेशियो के तौर पे कैश मेंटेन करके रखना होगा। तो ये हो गया यहाँ पे इंक्रीमेंटल कैश रिजर्व रेशियो। अब हम आते हैं सर्कुलर के ऊपर। अब आपको ये सर्कुलर आसानी से समझ में आ जाएगा। देखिए इस सर्कुलर में RBI ने क्या कहा? RBI ने कहा कि जो इंक्रीमेंटल कैश रिजर्व रेशियो का को अनाउंस किया गया था तो उसको अब डिसकंटिन्यू किया जाएगा phased manner में।
यानी कि RBI के पास बैंकों ने incremental cash reserve ratio के तौर पे जो भी कैश मेंटेन किया हुआ है, तो ऐसा नहीं है कि RBI उसको एक ही बार में रिलीज कर देगा। अगर देखिए RBI उसको एक ही बार में रिलीज कर देगा तो वापस से बैंकिंग सिस्टम के अंदर लिक्विडिटी बहुत ज़्यादा आ जाएगा। तो इन सब चीज़ों को रोकने के लिए RBI ने कहा कि phased manner में जो भी अमाउंट RBI के पास है उसको वो रिलीज करेगा। अब किस तरीके से phased manner में रिलीज किया जाएगा, तो देखिए 9 September 2023 को RBI ने कहा कि जो incremental cash reserve ratio है उसका 25% रिलीज कर दिया जाएगा। फिर 23 September को 25% और रिलीज कर दिया जाएगा और 7 अक्टूबर को 50% जो incremental cash reserve ratio maintain है उसका रिलीज कर दिया जाएगा। तो इस तरीके से तीन चरण में जो incremental cash reserve ratio के तौर पे जो भी कैश RBI के पास मेंटेन किया गया है बैंकों के द्वारा उसको रिलीज किया जाएगा। ये यहाँ पे इस पर्टिकुलर सर्कुलर के माध्यम से RBI ने बैंकों को कहा। I hope आपको ये भी सर्कुलर अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और दूसरे सर्कुलर को अब देखते हैं। देखिए यहाँ पे हमारे पास जो सर्कुलर है, इस सर्कुलर के माध्यम से RBI ने responsible lending conduct को लेकर के डायरेक्टिव इशू किया है। तो आइए इस सर्कुलर को समझते हैं, लेकिन इस सर्कुलर को समझने से पहले अभी क्या हो रहा है उसको समझना जरूरी है। तो देखिए अभी क्या होता है, अगर आपने किसी भी बैंक से लोन लिया है अपनी किसी प्रॉपर्टी को गिरवी रख करके, अब ये प्रॉपर्टी मूवेबल हो सकता है जैसे कि आपका व्हीकल हो सकता है, या फिर मान लीजिए कोई इमूवेबल प्रॉपर्टी है, और फॉर एग्जांपल आपका घर है, इसको गिरवी रख करके आपने लोन लिया है, तो अगर आपके द्वारा लोन का फुल रिपेमेंट कर दिया जाता है और आपका लोन अकाउंट क्लोज हो जाता है, तो इस केस में जो बैंक है उसका ये जिम्मेदारी बनता है कि उसके पास जो भी आपका प्रॉपर्टी डॉक्यूमेंट है उसको वो रिलीज कर दे। लेकिन देखिए देखा ये जाता है कि बैंक ऐसा नहीं करता है, बैंक टाइमली ऐसा नहीं करता है, जिसकी वजह से कस्टमर को बार-बार बैंक जाना पड़ता है, कस्टमर का काफ़ी ज़्यादा शिकायत सामने आता है, कस्टमर और बैंक के बीच में कई बार तो डिस्प्यूट भी हो जाता है। तो इन सब समस्या को एड्रेस करने के लिए और responsible lending conduct को प्रमोट करने के लिए RBI के द्वारा यहाँ पे डायरेक्शंस इशू किया गया है। तो आइए समझते हैं कि डायरेक्शंस में क्या-क्या कहा गया है। सबसे पहले तो देखिए यहाँ पे जितना भी रेगुलेटेड एंटिटीज़ है, यानी कि जो भी बैंक है, एनबीएफसीज है, तो जितना भी रेगुलेटेड एंटिटीज़ है उसको कहा गया है कि अगर कोई बोरोवर लोन का फुल रिपेमेंट कर देता है और उसका सेटलमेंट के माध्यम से मान लीजिए कि लोन अकाउंट क्लोज हो जाता है, तो इसके 30 दिन के अंदर रेगुलेटेड एंटिटीज़ के पास जो भी ओरिजिनल प्रॉपर्टी डॉक्यूमेंट होगा वो उसको रिलीज करना होगा। 30 दिन के अंदर जब लोन का फुल रिपेमेंट हो जाता है उसके तीस दिन के अंदर रेगुलेटेड एंटिटीज़ को जो ओरिजिनल प्रॉपर्टी डॉक्यूमेंट होगा उसके पास, वो उसको रिलीज़ करना होगा। और साथ ही में देखिए होता क्या है कि जब कोई बोरोवर अपना किसी प्रॉपर्टी को गिरवी रख करके बैंक से लोन लेता है तो उस प्रॉपर्टी के ऊपर अपना राइट क्रिएट करने के लिए बैंक क्या करता है, किसी रजिस्ट्री के पास चार्ज रजिस्टर्ड करता है। तो यहाँ पे ये भी कहा गया है कि तीस दिन के अंदर जो भी रेगुलेटेड एंटिटीज़ के द्वारा चार्ज रजिस्टर्ड किया गया होगा किसी भी रजिस्ट्री के पास, तो उसको भी रिमूव करना होगा। ये यहाँ पे सबसे बड़ा जो डिसीजन है वो RBI के द्वारा लिया गया है और ये जितना भी रेगुलेटेड एंटिटीज़ है उसको मानना पड़ेगा। इसके अलावा देखिए बोरोवर को कहा गया है कि बोरोवर अपना जो ओरिजिनल प्रॉपर्टी डॉक्यूमेंट है वो या तो बैंक के ब्रांच से जाकर के रिसीव कर सकता है या फिर किसी ऐसे ऑफिस से, रेगुलेटेड एंटिटीज़ के किसी दूसरे ऑफिस से जहाँ पे वो डॉक्यूमेंट अवेलेबल है वहाँ से जाकर के रिसीव कर सकता है अपने प्रेफरेंस के हिसाब से। इसके अलावा भी रेगुलेटेड एंटिटीज़ को कुछ कुछ बातें फॉलो करने के लिए कहा गया है, जैसे कि इनको कहा गया है कि जब ये लोन सैंक्शन लेटर इशू कर रहे होंगे, मतलब कि जिसमें लोन का टर्म्स एंड कंडीशंस होता है, तो जब ये लोन सैंक्शन लेटर इशू कर रहा होगा तो इस केस में लोन सैंक्शन लेटर के अंदर टाइमलाइन और प्लेस मेंशन होना चाहिए। ये मेंशन होना चाहिए कि कब कोई व्यक्ति प्रॉपर्टी डॉक्यूमेंट उसको मिलेगा और किस जगह से उसको ये मिलेगा, ये सारा बात मेंशन होना चाहिए लोन सैंक्शन लेटर्स में। इसके अलावा देखिए कोई ऐसा केस जहाँ पे अनफॉर्चुनेटली किसी बोरोवर का मृत्यु हो जाता है, तो इस केस में उस बोरोवर का जो लीगल हायर रहेगा उसको ओरिजिनल प्रॉपर्टी डॉक्यूमेंट बैंक से कैसे मिलेगा, इसके लिए एक पूरा प्रॉपर प्रोसीजर भी जो रेगुलेटेड एंटिटीज़ है उसके पास होना चाहिए। और ये जो प्रोसीजर है ये रेगुलेटेड एंटिटीज़ के द्वारा अपने वेबसाइट पे भी डिस्प्ले करना होगा, ये भी कहा गया है कस्टमर इंफॉर्मेशन के लिए। तो देखिए यहाँ पे ये कहा गया है, अब ज़रूरी तो नहीं है कि जितना भी रेगुलेटेड एंटिटीज़ है वो तीस दिन के अंदर जो ओरिजिनल प्रॉपर्टी डॉक्यूमेंट है उसको रिलीज़ ही कर दें। बहुत सारा ऐसा केस होगा जहाँ पे रिलीज़ नहीं किया जाएगा। तो अगर डिले होता है प्रॉपर्टी डॉक्यूमेंट रिलीज़ करने में तो इसके लिए कंपनसेशन को भी इंट्रोड्यूस कहा गया है, कंपनसेशन को भी इंट्रोड्यूस किया गया है। देखिए यहाँ पे अगर तीस दिन से ज़्यादा का समय हो जाता है और रेगुलेटेड एंटिटीज़ के द्वारा ओरिजिनल प्रॉपर्टी डॉक्यूमेंट रिलीज़ नहीं किया जाता है, ना ही तो उसने जो चार्ज रजिस्टर्ड किया है उसको रिमूव किया जाता है रेगुलेटेड एंटिटीज़ के द्वारा, तीन तीस दिन से ज़्यादा का समय हो गया है, तो इस केस में सबसे पहले तो रेगुलेटेड एंटिटी को बोरोवर को बताना पड़ेगा, उससे कम्युनिकेट करना पड़ेगा कि ये डिले क्यों हो रहा है। और अगर डिले का रीज़न रेगुलेटेड एंटिटी है तो इस केस में रेगुलेटेड एंटिटी को हर दिन का, जितना भी दिन डिले होता है, हर दिन का पाँच हज़ार रुपया कंपनसेट करना पड़ेगा बोरोवर को। तो ये यहाँ पे स्ट्रिक्ट नॉर्म जो है वो लाया गया है रेगुलेटेड एंटिटी को, ताकि वो तीस दिन के अंदर जो भी ओरिजिनल प्रॉपर्टी डॉक्यूमेंट है वो रिलीज़ कर दे, लोन का फुल रिपेमेंट हो जाता है और लोन अकाउंट क्लोज हो जाता है इस केस में।
अब देखिए, बहुत सारा ऐसा भी केस हो सकता है जहाँ पे रेगुलेटेड एंटिटी के पास जो ओरिजिनल प्रॉपर्टी डॉक्यूमेंट है वो लॉस हो गया या फिर वो डैमेज हो गया, तो इस केस में रेगुलेटेड एंटिटीज़ के ऊपर ही ये जिम्मेदारी है कि वो बोरोवर को बताएगा कि बोरोवर किस तरीके से डुप्लीकेट जो उसका प्रॉपर्टी डॉक्यूमेंट है उसको वो अवेल कर सकता है, और इस पूरे प्रोसीजर में जो भी खर्च आएगा वो भी किसको बियर करना पड़ेगा, ये सारा खर्च भी रेगुलेटेड एंटिटी को ही बियर करना पड़ेगा। और इस तरह के केस में एडिशनल तीस दिन का समय दिया जाएगा रेगुलेटेड एंटिटी को पूरा प्रोसीजर जो है वो कंप्लीट करने में, यानी कि टोटल सिक्सटी डेज़ का समय दिया जाएगा रेगुलेटेड एंटिटीज़ को। और सिक्सटी डेज़ के बाद अगर डिले होता है तब इसको जो है कंपनसेशन देना पड़ेगा बोरोवर को। ये सारा बात यहाँ पे कहा गया है। इसके अलावा देखिए, अगर बोरोवर को कंपनसेशन मिल रहा है, अगर तीस दिन के अंदर उसको प्रॉपर्टी डॉक्यूमेंट नहीं मिला तो जो रेगुलेटेड एंटिटी है उसके द्वारा अगर बोरोवर को कंपनसेट किया जा रहा है तो यहाँ पे इसका मतलब ये नहीं है कि बोरोवर को अगर किसी दूसरे कानून के तहत कंपनसेशन मिल रहा है तो वो नहीं मिलेगा, उसको अगर किसी दूसरे कानून के तहत कंपनसेशन मिल रहा है तो उसके ऊपर भी प्रभाव नहीं पड़ेगा। ये सारा बात यहाँ पे कहा गया है। अब देखिए, ये जितना सारे भी रूल्स के बारे में हमने बात किया तो वो किसके किसके ऊपर एप्लीकेबल होगा, जितना भी कमर्शियल Banks है including small finance bank, regional rural banks, उसके ऊपर एप्लीकेबल होगा। पेमेंट बैंक के ऊपर एप्लीकेबल नहीं होगा। Local areas bank, cooperative banks, N B F Cs और जो एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनियां हैं उन सब के ऊपर ये जो डायरेक्टिव है वो एप्लीकेबल होगा। और ये डायरेक्टिव कब से एप्लीकेबल हो जाएगा, एक दिसंबर 2023 से ये डायरेक्टिव एप्लीकेबल हो जाएगा। तो ये हो गया हमारा एक सर्कुलर। आई होप आपको जितने सारे भी पॉइंट हमने डिस्कस किए हैं वो अच्छे से समझ में आ गए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और अपने दूसरे सर्कुलर को देखते हैं। देखिए, यहाँ पे हमारे पास जो सर्कुलर है उसका हेडिंग है पीएम विश्वकर्मा स्कीम। तो इस सर्कुलर को समझने से पहले ये पीएम विश्वकर्मा स्कीम क्या है उसको हम समझ लेते हैं। तो देखिए, प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया के द्वारा प्रधानमंत्री विश्वकर्मा स्कीम यानी कि पीएम विश्वकर्मा स्कीम को विश्वकर्मा जयंती के अवसर पे लॉन्च किया गया है। अब ये स्कीम है किन लोगों के लिए, तो इस स्कीम को डिज़ाइन किया गया है हमारे देश में जो ट्रेडिशनल आर्टिसंस हैं, क्राफ्ट्स पीपल हैं, यानी कि जो ट्रेडिशनल कारीगर हैं, शिल्पकार हैं, जो अपने कला का इस्तेमाल करके अलग-अलग चीज़ों का निर्माण करता है, तो उन लोगों के लिए इस स्कीम को डिज़ाइन किया गया है। उन लोगों को अपलिफ्ट करने के लिए इस स्कीम को डिज़ाइन किया गया है। और देखिए, इस स्कीम के तहत कैसे लोगों को बेनिफिट पहुंचाया जाएगा, तो वैसे लोग जो black smithing, gold smithing, pottery, carpentry, sculpting, इन सब ऑक्यूपेशन में इन्वॉल्व हैं, यानी कि जो लोग लोहार है, सोनार, उसके बाद जो मिट्टी का बर्तन बनाता है, जो लकड़ी का इस्तेमाल करके अलग-अलग चीज़ें बनाता है, जो मूर्ति बनाता है, तो उन सब लोगों को इस स्कीम के तहत बेनिफिट पहुंचाया जाएगा। अब आइए देखते हैं फीचर्स क्या-क्या है इस स्कीम का।
देखिए, सबसे पहले तो इस स्कीम के तहत हमारे देश में जो भी आर्टिसंस हैं, जो भी क्राफ्ट पीपल हैं, उनको रिकॉग्नाइज किया जाएगा और उनको एक पीएम विश्वकर्मा सर्टिफिकेट दिया जाएगा, साथ ही में एक आइडेंटिटी कार्ड भी दिया जाएगा। इसके अलावा वो एलिजिबल होंगे बैंक से तीन लाख रुपए तक का कोलेट्रल फ्री लोन लेने के लिए। अब ऐसा नहीं है कि वो लोग एक ही बार में तीन लाख रुपए तक का कोलेट्रल फ्री लोन ले सकेंगे बैंक से। यहाँ पे ट्रेंचेस में वो ऐसा कर सकते हैं। पहले ट्रेंच में वो एक लाख रुपए तक का कोलेट्रल फ्री बैंक से लोन लेंगे और अगर उन्होंने इस लोन को अच्छे से चुका दिया बैंक को, तो उसके बाद सेकेंड ट्रेंच में वो और दो लाख रुपए तक का लोन बैंक से ले सकते हैं, ये कोलेट्रल फ्री होगा। तो ये एक फीचर हो गया। अब इसके अलावा देखिए, यहाँ पे इनको जो लोन प्रोवाइड किया जाएगा तो वो कंसेशनल इंटरेस्ट रेट पे प्रोवाइड किया जाएगा। पाँच परसेंट का इंटरेस्ट रेट चार्ज किया जाएगा बैंकों के द्वारा। इसके अलावा देखिए, यहाँ पे अगर हम बात करें तो इस पूरे स्कीम का बजट कितना है? तेरह हजार करोड़ रुपया इस पूरे स्कीम का बजट है। सरकार पांच फाइनेंशियल ईयर में दो हज़ार तेईस चौबीस से लेकर के दो हज़ार सत्ताईस अट्ठाईस तक ये जो तेरह हजार करोड़ रुपए है उसको खर्च करने वाली है इस स्कीम के ऊपर। इसके अलावा देखिए, इस स्कीम के तहत होगा क्या कि जो भी आर्टिशंस हैं, जो भी क्राफ्ट पीपल हैं, उनको यहाँ पे स्किल ट्रेनिंग दिया जाएगा और जितना भी ट्रेनिंग उनको दिया जाएगा तो पर डे के हिसाब से उनको पाँच सौ रुपया स्टाइपेंड के तौर पे भी दिया जाएगा, उनके अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाएगा। और मान लीजिए कि उनका जो पूरा ट्रेनिंग है वो उन्होंने कंप्लीट कर लिया अच्छा से और आगे चल करके उनको कुछ मॉडर्न टूल्स खरीदना है, कुछ मशीन वगैरह परचेस करना है, तो इसके लिए इस स्कीम के तहत सरकार पंद्रह हज़ार रुपये का ग्रांट भी उसको प्रोवाइड कराएगी। तो ये यहाँ पे क्या हो गया, पीएम विश्वकर्मा स्कीम हो गया। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। आइए अब हम देखते हैं कि सर्कुलर में क्या कहा गया है। तो देखिए, सर्कुलर में यहाँ पे सिंपली ये कहा गया है कि भारत सरकार के द्वारा जो पीएम विश्वकर्मा स्कीम को इंट्रोड्यूस किया गया है आर्टिशंस और क्राफ्ट पीपल को सपोर्ट करने के लिए, जिसके तहत कंसेशनल इंटरेस्ट रेट पे उनको क्रेडिट सपोर्ट दिया जाएगा, तो यहाँ पे इसके रिगार्डिंग में जो भी एलिजिबल लेंडिंग इंस्टीट्यूशंस हैं, जाहिर सी बात है कि यहाँ पे जो आर्टिशंस है, क्राफ्ट पीपल है, उनको जो लोन मिलेगा वो कहाँ से मिलेगा, बैंक से मिले, मिलेगा, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से मिलेगा। तो यहाँ पे RBI ने कहा है कि जो भी एलिजिबल लेंडिंग इंस्टीट्यूशंस है उनको यहाँ पे RBI ने कहा है कि वो इस स्कीम को लेकर के जो गाइडलाइंस इशू किया गया है मिनिस्ट्री ऑफ माइक्रो स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइजेस के द्वारा, तो उस गाइडलाइंस को वो रेफर कर सकते हैं अप्रोप्रिएट एक्शन के लिए। ये इस सर्कुलर में कहा गया है। अब देखिए, ये जो सर्कुलर है वो किसके किसके ऊपर एप्लीकेबल होगा, तो जितना भी स्केड्यूल कमर्शियल बैंक है उनके ऊपर ये सर्कुलर एप्लीकेबल होगा, including small finance bank, regional rural bank. Payment bank के ऊपर ये सर्कुलर एप्लीकेबल नहीं होगा, कोऑपरेटिव बैंक, इसके अलावा जो नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनियां हैं उनके ऊपर भी ये जो सर्कुलर है एप्लीकेबल होगा। हाउसिंग फाइनेंस कंपनियों के ऊपर ये सर्कुलर एप्लीकेबल नहीं होगा। आई होप आपको ये भी समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और दूसरे सर्कुलर को देखते हैं।
देखिए, अब यहाँ पे हमारे पास जो सर्कुलर है उसमें क्या कहा गया है, जो क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनियाँ हैं, क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनियाँ अब Data Quality index को तैयार करेगा कमर्शियल और माइक्रो फाइनेंस सेगमेंट के लिए भी। अभी तक क्या होता है, देखिए ये जो क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनियाँ हैं वो बस कस्टमर सेगमेंट के लिए ही Data Quality index को तैयार करता है, लेकिन RBI ने इस सर्कुलर के माध्यम से इनको कहा है कि अब ये कमर्शियल और माइक्रो फाइनेंस सेगमेंट के लिए भी Data Quality index को तैयार करेंगे। तो आइए देखते हैं इस पूरे सर्कुलर को समझने से पहले, क्योंकि सर्कुलर में क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनियों को कौन-कौन सा रूल मानना है उसके बारे में कहा गया है, तो पहले हम ये क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनियाँ क्या होता है इसको समझ लेते हैं। देखिए, क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनियाँ को सी आई सीज के नाम से भी जाना जाता है। ये क्या करता है, ये इंडिविजुअल्स कंपनीज के रिगार्डिंग में जो लोन्स, क्रेडिट कार्ड से जुड़ा हुआ डेटा होता है उसको ये कलेक्ट करने का काम करता है। इसका प्राइमरी फंक्शन क्या है, इसका प्राइमरी फंक्शन ही है बैंकों से, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से, लेंडर से, वैसे एंटिटीज से जो लोगों को लोन ग्रांट करता है, तो उन सबसे ये क्या करता है, डेटा गैदर करता है, उसको फिर ये कंपाइल करता है और ये क्रेडिट रिपोर्ट तैयार करता है। अब देखिए इससे होता क्या है, इस क्रेडिट रिपोर्ट से क्या होता है, तो देखिए जब बैंक को, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को किसी बोरोवर को लोन देना होता है तो यहाँ पे बैंक, एनबीएफसीज क्या करता है, सी आई सीज, ये जो क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनियाँ हैं उसके रिपोर्ट को, उसके स्कोर को रेफर करता है ये देखने के लिए कि बोरोवर कितना, बोरोवर कितना कैपेबल है जो क्रेडिट है वो लेने के लिए। उसके बाद ही वो उस बोरोवर को लोन या फिर जो क्रेडिट कार्ड है वो इशू करता है। तो ये यहाँ पे क्या हो गया, क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनियाँ सी आई सीज हो गया। अब देखिए अभी हमारे देश में चार क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनियाँ हैं जिसको कि RBI के तरफ से सर्टिफिकेट्स ऑफ रजिस्ट्रेशन दिया गया है। अब चार में से एक तो बहुत फेमस है, सबसे पहला क्या है, credit information bureau India limited, CIBIL, इसके बारे में हम सब जानते होंगे। इसके बाद क्या है, Equifax credit information services private limited. दूसरा क्या है, Experian credit information company of India private limited. और इसके बाद क्या है, C R I F high mark credit information services private limited. तो चार यहाँ पे क्रेडिट जो इंफॉर्मेशन कंपनियाँ हैं वो हमारे देश में हैं। और देखिए हमारे देश में जितना सारा भी क्रेडिट इंस्टीट्यूशंस है, मतलब कि जो भी बैंक है, जो भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस है, उसके लिए ये अनिवार्य है कि वो इन चार क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनियों में से कम से कम उसको एक क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनी का मेंबर होना है, ये यहाँ पे मैंडेटरी है। अब हम आते हैं इस सर्कुलर के ऊपर। आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनी क्या होता है। अब हम आते हैं सर्कुलर के ऊपर कि सर्कुलर में क्या कहा गया है।
देखिए, होता क्या है कि जो क्रेडिट इंस्टीट्यूशंस है, मतलब कि जो बैंक एनबीएफसीज है, वो इन सीआईसीज को डेटा सबमिट करता है। अब यहाँ पे इस डेटा के क्वालिटी को असेस करने के लिए जून 2014 में RBI के द्वारा एक डायरेक्शन इशू किया गया था, जिस डायरेक्शन में कहा गया था कि ये जो सीआईसीज हैं इनको एक Data Quality index तैयार करना होगा। अब ये Data Quality index के जरिए क्या होता है कि ये जो क्रेडिट इंस्टीट्यूशंस के द्वारा इन क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनियों को डेटा सबमिट किया जाता है तो उसके क्वालिटी को असेस किया जाता है। ये यहाँ पे Data Quality index हो गया। अब देखिए अभी क्या है कि Data Quality index के जरिए बस वैसे डेटा के क्वालिटी को ही असेस किया जाता है जिसको कि जो ये क्रेडिट इंस्टीट्यूशंस है उसके द्वारा कंज्यूमर सेगमेंट के अंदर सबमिट किया जाता है। जैसे कि मान लीजिए कोई बोरोवर है तो उसका जो लोन से जुड़ा हुआ डेटा है, जो क्रेडिट कार्ड से जुड़ा हुआ डेटा है, तो उन सब डेटा के क्वालिटी को ही असेस करता है Data Quality index. अब यहाँ पे सर्कुलर के माध्यम से क्या फैसला लिया गया, RBI ने कहा कि ये जो Data Quality index है इसके इस्तेमाल के स्कोप को और बढ़ाया जा रहा है और अब क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनियों के द्वारा ना कि सिर्फ कंज्यूमर सेगमेंट के लिए बल्कि कमर्शियल और माइक्रो फाइनेंस सेगमेंट के लिए भी Data Quality index को तैयार किया जाएगा। मतलब कि कमर्शियल सेगमेंट क्या हो गया, जो बिजनेसेस होता है, कॉरपोरेशन होता है जिसके द्वारा लोन लिया जाता है, फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन किया जाता है, तो उससे जुड़ा हुआ जो डेटा है उसके क्वालिटी को भी असेस करने के लिए अब ये जो सी आई सीज है वो Data Quality index को तैयार करेगा। और जो माइक्रो फाइनेंस सेगमेंट होता है जहाँ पे माइक्रो लोन दिया जाता है स्मॉल स्केल बेस्ड बिजनेसेस को, तो उससे जुड़ा हुआ डेटा के क्वालिटी को भी असेस करने के लिए Data Quality index को तैयार किया जाएगा। तो ये यहाँ पे पूरा सर्कुलर में कहा गया है। और देखिए यहाँ पे एक टाइमलाइन भी दे दिया गया है, इसको अच्छे से याद कर लीजिए, 31 मार्च 2024। तो यहाँ पे सी आई सीज को कहा गया है कि 31 मार्च 2024 तक जो भी क्रेडिट इंस्टीट्यूशंस हैं, बैंक है, एन बी एफ सीज है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस है, जो भी क्रेडिट इंस्टीट्यूशंस है उसको 31 मार्च 2024 तक इन दोनों ही सेगमेंट के लिए, कमर्शियल और माइक्रो फाइनेंस सेगमेंट के लिए Data Quality index ये प्रोवाइड करा देगा। देखिए इसके अलावा भी जो सी आई सीज है इनको बहुत सारा बात फॉलो करने के लिए कहा गया है। तो अब ये क्या-क्या है इसको हम एक एक करके समझ लेते हैं। सबसे पहले तो सी आई सीज को कहा गया है कि इसके अंदर जितना भी मेंबर क्रेडिट इंस्टीट्यूशंस होगा, जितना भी बैंक होगा, जितना भी एन बी एफ सीज होगा, उसको ये मंथली बेसिस पे दोनों ही सेगमेंट के लिए, कमर्शियल और माइक्रो फाइनेंस सेगमेंट के लिए डी क्यू आई यानी कि Data Quality index प्रोवाइड कराएगा। अब ये जो डी क्यू आई है वो किस फॉर्म में होगा? तो ये होगा न्यूमेरिक स्कोर्स के फॉर्म में। सबसे पहले ये कहा गया है कि मंथली बेसिस पे जो डी क्यू आई है वो प्रोवाइड किया जाएगा दोनों सेगमेंट के लिए और ये न्यूमेरिक स्कोर्स के फॉर्म में होगा। इसके अलावा क्या कहा गया है? इसके अलावा कहा गया है कि ये जो डी क्यू आई स्कोर्स है कमर्शियल और माइक्रो फाइनेंस सेगमेंट के लिए, तो ये दो लेवल पे प्रोवाइड किया जाएगा सी आई सीज के द्वारा। एक तो होगा क्रेडिट इंस्टीट्यूशंस लेवल, यानी कि एक डी क्यू आई स्कोर होगा जो पूरा क्रेडिट इंस्टीट्यूशन है उसके लिए, और एक होगा फाइल लेवल पे, यानी कि जो कमर्शियल और माइक्रो फाइनेंस सेगमेंट है तो इस सेगमेंट के अंदर जो भी इंडिविजुअल फाइल डॉक्यूमेंट होगा तो उसके लिए भी D Q I score provide किया जाएगा। इसके अलावा और क्या कहा गया है? तो देखिए यहाँ पे जैसे कि हमने बात किया कि दो लेवल पे D Q I score provide किया जाएगा। एक लेवल क्या होगा? क्रेडिट इंस्टीट्यूशन लेवल, और दूसरा क्या होगा? फाइल लेवल। इसके अलावा सी आई सीज को कहा गया है कि ये इंडस्ट्री लेवल डी क्यू आई को कैलकुलेट करेगा, यानी कि पूरा बैंकिंग सेक्टर के लिए भी ये डी क्यू आई को कैलकुलेट करेगा तीनों सेगमेंट के लिए, कंज्यूमर, कमर्शियल और माइक्रो फाइनेंस सेगमेंट के लिए। अब यहाँ पे ये जो इंडस्ट्री लेवल डी क्यू आई को कैलकुलेट किया जाएगा तो ये मंथली बेसिस पे किया जाएगा। इसके अलावा हाफ ईयरली इंडस्ट्री बेंचमार्क को भी कैलकुलेट किया जाएगा सी आई सीज के द्वारा। इन सब के अलावा देखिए अगर किसी क्रेडिट इंस्टीट्यूशन का जो क्रेडिट इंस्टीट्यूशन लेवल स्कोर है वो प्रीवियस मंथ के मुकाबले उसमें कमी आता है या फिर हाफ ईयरली इंडस्ट्री बेंचमार्क के मुकाबले वो कम होता है, तो इस केस में जो सी आई सीज है उसको रीज़न बताना पड़ेगा क्रेडिट इंस्टीट्यूशन को कि इसमें डिक्लाइन क्यों आ रहा है। तो रीज़न बताने से क्या होगा, जो क्रेडिट इंस्टीट्यूशन है उसके द्वारा जो भी डेटा सबमिट किया जा रहा है सी आई सीज को, तो वो डेटा के क्वालिटी को इम्प्रूव करने का प्रयास करेगा। तो इसलिए ये यहाँ पे कहा गया है। इन सब के अलावा देखिए यहाँ पे सी आई सीज को कहा गया है कि ये मंथली डेटा प्रोवाइड कराएगा RBI को, जो क्रेडिट इंस्टीट्यूशन लेवल डी क्यू आई है और इंडस्ट्री लेवल डी क्यू आई है, इससे जुड़ा हुआ जो मंथली डेटा है वो प्रोवाइड कराएगा सी आई सीज RBI को हाफ ईयरली, साल में दो बार ऐसा किया जाएगा, तीस September और इकतीस मार्च, टाइम भी यहाँ पे दिया गया है। तो ये सारा चीज़ यहाँ पे क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनियों को फॉलो करना है और यही सारा चीज़ इस सर्कुलर में कहा गया है। आई होप आपको ये भी सर्कुलर अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और दूसरे सर्कुलर को देखते हैं। देखिए यहाँ पे हमारे पास जो सर्कुलर है, इस सर्कुलर के माध्यम से RBI ने कहा है कि अब बैंकों के द्वारा अगर सरफेसाई एक्ट 2002 के तहत किसी भी व्यक्ति का, किसी भी बोरोवर के प्रॉपर्टी के ऊपर कब्जा किया जाता है, उसको पोजेस किया जाता है, तो उस बोरोवर से जुड़ा हुआ जानकारी उसको डिस्प्ले करना होगा। ये यहाँ पे इस सर्कुलर के माध्यम से RBI ने कहा है मानने के लिए रेगुलेटेड एंटिटी को। तो आइए देखते हैं क्या-क्या यहाँ पे कहा गया है।
देखिए यहाँ पे सबसे पहले तो सरफेसाई एक्ट के बारे में हम थोड़ा सा देख लेते हैं। तो सरफेसाई का यहाँ पे फुल फॉर्म है securitisation and reconstruction of financial assets and enforcement of security interest. देखिए इस पर्टिकुलर एक्ट को 2002 में लाया गया था। हमारे देश के अंदर जो बैंकिंग सेक्टर है तो उसमें एनपीए हमेशा से एक बहुत बड़ा समस्या रहा है। तो एनपीए के इशू को एड्रेस करने के लिए इस एक्ट को लाया गया था। इस एक्ट के तहत बैंक को, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को एम्पावर किया जाता है कि वो ऐसे केस में जहाँ पे बोरोवर लोन का रीपेमेंट नहीं कर रहा है, एक सर्टेन टाइम हो गया उसके बाद भी बोरोवर लोन का रीपेमेंट नहीं कर रहा है, तो इस केस में वो बिना कोर्ट जाए हुए जो बोरोवर का सिक्योरिटी है उसके ऊपर कब्जा कर सकता है और उसको बेच सकता है। तो ये यहाँ पे है सरफेसाई एक्ट 2002। अब हम आते हैं इस सर्कुलर के ऊपर। तो देखिए इस सर्कुलर में क्या कहा गया है, इस सर्कुलर में कहा गया है कि ट्रांसपेरेंसी को बढ़ावा देने के लिए अब रेगुलेटेड एंटिटीज अगर सरफेसाई एक्ट 2002 के तहत किसी भी बोरोवर के सिक्योर्ड एसेट के ऊपर कब्जा करता है तो उस बोरोवर से जुड़ा हुआ जो भी इंफॉर्मेशन होगा वो उसको डिस्प्ले करना होगा। कहाँ पे डिस्प्ले करना होगा? तो जो भी इंफॉर्मेशन है वो रेगुलेटेड एंटिटी को अपलोड करना होगा वेबसाइट पे, ये यहाँ पे कहा गया है। और देखिए रेगुलेटेड एंटिटीज़ को यहाँ पे छः महीने का समय दिया गया है। सर्कुलर इशू होने से छः महीने के अंदर रेगुलेटेड एंटिटीज़ को इस तरीके का जो पहला लिस्ट है वो डिस्प्ले कर देना है अपने वेबसाइट पे। और इसके बाद पहला लिस्ट तो छः महीने के अंदर डिस्प्ले कर देना है अपने वेबसाइट पे। इसके बाद मंथली बेसिस पे इस लिस्ट को अपलोड भी करने के लिए कहा गया है RBI के द्वारा रेगुलेटेड एंटिटीज़ को। अब देखिए यहाँ पे किस तरह के इंफॉर्मेशन को डिस्प्ले किया जाएगा रेगुलेटेड एंटिटीज़ के द्वारा अपने वेबसाइट पे। तो देखिए यहाँ पे ब्रांच नेम, जो भी ब्रांच से बोरोवर ने लोन लिया होगा तो वो ब्रांच नेम डिस्प्ले करना होगा, स्टेट किस राज्य से है वो, इसके बाद बोरोवर का नाम, गारंटर का नाम, बोरोवर और गारंटर का रजिस्टर्ड एड्रेस, इसके बाद आउटस्टैंडिंग अमाउंट, फिर उसका जो लोन अकाउंट है वो कौन से एसेट कैटेगरी में है उसका जानकारी डिस्प्ले करना होगा, फिर जो एसेट क्लासिफिकेशन का डेट है वो बताना होगा, जिस सिक्योरिटी के ऊपर कब्जा किया गया है बैंक के द्वारा तो उसका जानकारी डिस्प्ले करना होगा। इसके बाद जिस सिक्योरिटी के ऊपर कब्जा किया गया है तो जो टाइटल होल्डर है उसका नाम भी डिस्प्ले करना होगा। ये सारा जानकारी रेगुलेटेड एंटिटी को अपने वेबसाइट पे डिस्प्ले करना होगा एक ऐसे केस में जहां पे वो किसी बोरोवर का जो सिक्योर्ड एसेट है उसके ऊपर कब्जा करता है। अब देखिए यहाँ पे ये जो सर्कुलर है ये किसके किसके ऊपर एप्लीकेबल होगा, तो जितना भी कमर्शियल बैंक है including small finance bank, local areas bank, regional rural bank, इन सबके ऊपर एप्लीकेबल होगा। पेमेंट बैंक के ऊपर एप्लीकेबल नहीं होगा, कोऑपरेटिव बैंक के ऊपर एप्लीकेबल होगा। इसके बाद जो ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस है जैसे कि एग्जिम बैंक, नाबार्ड, तो इन सब के ऊपर लागू होगा। फिर नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनियां जो हैं, हाउसिंग फाइनेंस कंपनियां भी, और जो एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनियां हैं, इन सब के ऊपर ये जो सर्कुलर है वो लागू होगा।
तो आई होप आपको ये भी सर्कुलर अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और दूसरे सर्कुलर को देख लेते हैं। देखिए, यहाँ पे जो हमारे पास सर्कुलर है, इस सर्कुलर में RBI ने दो हज़ार रुपये के बैंक नोट को लेकर के एक फैसला लिया है। RBI ने यहाँ पे सबसे पहले तो कहा है कि मई 19 2023 तक हमारे देश के अंदर 3.56 लाख करोड़ वैल्यू के दो हज़ार रुपये के नोट थे, जिसमें से 3.42 लाख करोड़ वैल्यू के दो हज़ार रुपये के नोट को सर्कुलेशन से निकाल दिया गया है। और अब 29 September 2023 तक हमारे देश के अंदर सिर्फ 14 लाख करोड़ वैल्यू के दो हज़ार रुपये के नोट सर्कुलेशन में है। मतलब कि 96 परसेंट जो दो हज़ार रुपये का नोट है उसको सर्कुलेशन से निकाल दिया गया है। बस चार परसेंट दो हज़ार रुपये का नोट यानी कि 14 लाख करोड़ रुपए वैल्यू के दो हज़ार रुपये के नोट सर्कुलेशन में है। तो अब यहाँ पे जो RBI ने डेडलाइन दिया था, देखिए RBI ने जब अनाउंस किया था कि दो हज़ार रुपये के नोट को सर्कुलेशन से निकाला जाएगा, तो उस समय RBI ने एक डेडलाइन दिया था 30 September 2023 तक का कि लोगों के पास जितना भी दो हज़ार रुपये का नोट है वो 30 September तक बैंक में जाकर के या तो डिपॉजिट कर ले या तो उसको एक्सचेंज कर ले। तो यहाँ पे ये तो आने वाला था तीस September, लेकिन चौदह लाख करोड़ वैल्यू के दो हज़ार रुपये के नोट सर्कुलेशन में थे ही, तो उसको भी सर्कुलेशन से निकालना था। तो इसको देखते हुए RBI ने इस डेडलाइन को बढ़ा दिया और इसको 7 अक्टूबर 2023 तक कर दिया। यानी कि अब 7 अक्टूबर 2023 तक लोग बैंक में जाकर के उनके पास जो दो हज़ार रुपये के नोट है उसको या तो वो डिपॉजिट कर सकते हैं या तो उसको वो एक्सचेंज कर सकते हैं। और यहाँ पे 8 अक्टूबर 2023 से अगर कोई व्यक्ति बैंक जाता है और दो हज़ार रुपये का नोट देता है डिपॉजिट करने के लिए या फिर एक्सचेंज करने के लिए, तो बैंक के द्वारा दो हज़ार रुपये के नोट को एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। ये यहाँ पे कहा गया है सर्कुलर में। लेकिन देखिए, हो सकता है कि बहुत सारे लोग बिजी हैं, उनके पास समय नहीं है बैंक जा करके दो हज़ार रुपये का नोट डिपॉजिट या एक्सचेंज करने का, तो वो आठ अक्टूबर के बाद से क्या करेंगे, सात अक्टूबर के बाद से वो क्या करेंगे? तो यहाँ पे उसके लिए कहा गया है, RBI ने कहा है कि 19 रीजनल ऑफिसेज जो है RBI का, वहाँ पे जाकर के वो व्यक्ति उसके पास जो भी नोट है उसको वो वहाँ पे जाकर के डिपॉजिट कर सकता है अपने बैंक अकाउंट में या फिर उसको एक्सचेंज कर सकता है। ये इस सर्कुलर में कहा गया है। इसके अलावा देखिए, बैंकों को यहाँ पे इंश्योर करने के लिए कहा गया है कि सात अक्टूबर तक जो भी नोट बैंक के द्वारा कलेक्ट किया गया है तो उसको वो तेरह अक्टूबर तक जो करेंसी चेस्ट है उसमें डिपॉजिट कर दे। इन सब के अलावा RBI ने क्लेरिफाई किया है फिर से एक बार कि दो हज़ार रुपये के बैंक नोट का जो लीगल टेंडर है वो कंटिन्यू रहेगा, यानी कि इसका इस्तेमाल करके आप कहीं पे भी ट्रांजेक्शन कर सकते हैं, ये यहाँ पे कहा गया है। साथ ही में लोगों के इंफॉर्मेशन के लिए, ताकि लोगों को ये बात पता चले, RBI ने ये भी कहा है कि ये जो प्रेस रिलीज है इसको बैंकिंग हॉल में, एटीएम में डिस्प्ले किया जा सकता है। तो ये सारा बात इस सर्कुलर में कहा गया है। मतलब कि यहाँ पे एक तो डेडलाइन बढ़ा दिया गया है, तीस September 2023 तक था पहले, इसको बढ़ा करके सात अक्टूबर 2023 तक कर दिया गया है। और अगर 7 अक्टूबर तक भी कोई व्यक्ति बैंक जा कर के 2000 रुपये का नोट जमा नहीं कर पाता है या फिर एक्सचेंज नहीं कर पाता है, तो इस केस में RBI का जो 19 रीजनल ऑफिसेस है वहाँ पे जा कर के वो उन नोट को प्रेजेंट कर सकता है, अपने बैंक अकाउंट में वो क्रेडिट करवा सकता है या फिर उसको एक्सचेंज कर सकता है। ये जानकारी इस पर्टिकुलर सर्कुलर में कहा गया है। आई होप आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। जितना भी सर्कुलर हमने डिस्कस किया है, ये हमारा लास्ट सर्कुलर था, वो सब आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर आपको किसी भी पॉइंट में कंफ्यूजन है तो एक तो आप उसको एक बार फिर से देख लीजिए, दोबारा एक बार आप उसको देख लीजिए, लेकिन फिर भी अगर आपका कंफ्यूजन सॉल्व नहीं होता है तो आप कमेंट करके अपना डाउट बता सकते हैं, हम उसको सॉल्व करने का कोशिश करेंगे। Thank you for watching.